हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Studyforcivilservices के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर फिर से द BUREAUCRACY में। और शेड्यूल के अनुसार हम लोग अब जीएस के कुछ पोर्शन को डिस्कस करते हैं और हम लोग geography की चर्चा कर रहे थे और आज हमारा टॉपिक रहेगा land form of first order, यानी कि प्रथम श्रेणी की स्थलाकृति। तो प्रथम श्रेणी से मेरा मतलब यहाँ पर यह है कि अगर हम सबसे पहले अर्थ को देखें तो सबसे पहले आपको क्या नजर आएगा? या तो oceans नजर आएंगे या continent. बाकी नदियां, प्लेन्स, झीलें ये बाद में आएंगी, उनको हम सेकंड ऑर्डर में रख सकते हैं। लेकिन जो पहली बार प्रथम दृष्टिया देखने को मिले सबसे पहले तो क्या दिखा, क्या दिखाई देगा? Oceans दिखाई देंगे और continent दिखाई देंगे। और अगर हम पता लगाएं कि कितने परसेंट में क्या है तो हमको पता चलता है कि भैया लगभग, है ना, लगभग 72% में तो आपका क्या है, वाटर है, और बाकी 28% के आसपास क्या है, लैंड है, ठीक है ना, या 29% भी दिया गया है कई किताबों में। तो ये डिस्ट्रीब्यूशन है और these are the distribution of what, continent and oceans, ठीक। तो यही है क्या, land form of first order. Mountain, plains, plateau, these are the land form of second order. तो इस First Order के landform को समझने के लिए समय समय पर कई सारे सिद्धांत दिए गए, जिसमें से सबसे पहला सिद्धांत दिया था 1875 में किसने, L.Green नामक विज्ञानी ने, जियोलॉजी ने। इनका मानना था कि जब अर्थ बनी तो धीरे धीरे ठंडी हुई, धीरे धीरे ठंडी हुई तो बाहर वाला पोर्शन जो है earth crust का वो पहले ठंडा हुआ और उसका वॉल्यूम घट गया होगा, और इस तरीके से क्या है, अंदर वाला पार्ट क्या रहा, लिक्विड फॉर्म में रहा। तो इस डिफरेंस की वजह से ये थ्योरी ये बताती है कि जो हमको स्ट्रक्चर दिखाई देता है अर्थ का वो काफी डिस्टॉर्टेड, यानी कि उसमें आ, कई प्रकार की क्या है, डिस्टॉर्शन देखने को मिलता है। डिस्टॉर्शन यानी कि कहीं पर उभरा हुआ है, कहीं पर धंसा हुआ है, मतलब विकृत रूप देखने को मिलता है हमको अर्थ का। इस प्रकार से इन वजहों से ऐसा हुआ होगा, ऐसा इस थ्योरी का मानना है। तो ये थ्योरी कहती है आगे कि जो रेज्ड पार्ट है वो तो बन गए continent, और जो डिप्रेस्ड पार्ट है उसमें भर गया पानी, और उन्होंने किसकी शक्ल ले ली, oceans की। और इस तरीके से continent और oceans क्या हुए, डिस्ट्रीब्यूट हुए। ये थ्योरी यहां तक चीजें बताती है। उसके बाद थ्योरी डेवलप होती है continental drift theory nineteen, 1910 के दशक में Alfred Wegner के द्वारा।
Alfred Wegner ये बता पाने में सफल हुए कि जो अर्थ की शक्ल हमें आज इस प्रकार से continent में अलग-अलग continent देखने को मिलते हैं, ये शुरुआत से ऐसी नहीं है। अर्थ कई मिलियन साल पहले एक सुपर continent की शक्ल में था और इस तरीके से Asia, Africa, North America, South America नहीं थे। तो उस सुपर continent का नाम दिया गया क्या? पेंजिया दिया था। क्या नाम दिया था इन्होंने? पेंजिया। और ये जो पेंजिया है ये इस तरीके से होगा, एक सुपर continent है पेंजिया, ठीक है, जिसका नॉर्थ वाला पार्ट कहते हैं अंगारा लैंड और साउथ वाला है गोंडवाना, ठीक है। तो इससे संबंधित एनिमेशंस आपने अपने यूट्यूब में देखे भी होंगे, तो उसी में से एक एनिमेशन मैं उठाता हूं और आपको समझाता हूं कि क्या हुआ होगा, आप खुद ही समझ जाएंगे कि मामला क्या है। ये देखिए, कुछ इस तरीके से अर्थ दिखाई देती होगी। कब? जब ये सुपर continent ऐसा रहा होगा और 200 मिलियन वर्ष पूर्व ये इस तरीके से दिखाई देता है। देखिए मैं हट जाता हूं और आपने इस तरह के एनिमेटेड वीडियोस देखे भी होंगे, तो आप देख सकते हैं कि किस तरीके से continent धीरे-धीरे अपनी शक्ल ले रहे हैं और कैसे ये अफ्रीका हम पहचान सकते हैं, ये साउथ अमेरिका है, ये जो रिमेनिंग पोर्शन है वो अंटार्कटिका साउथ की तरफ चला गया, और कैसे कैसे धीरे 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 आज के रूप का continent हमको देखने को मिलता है। ठीक है, ये एनिमेशन बहुत कुछ बयान कर रहा है कि कैसे कैसे continent ने अपना अपना रास्ता अख्तियार किया। नॉर्थ अमेरिका चला गया वेस्ट की तरफ, साउथ अमेरिका साउथ वेस्ट की तरफ, इंडिया नॉर्थ की तरफ शिफ्ट होकर आया अफ्रीका प्लेट से टूटने के बाद, और धीरे धीरे देखिए कहाँ पहुंच रहा है, नॉर्थ की तरफ। और ये आपके सामने क्या बन गए, हिमालयाज भी बन गए। और 30 मिलियन साल पहले ऐसा था, 20 मिलियन साल पहले ऐसा था, 15 मिलियन साल पहले ऐसा था, 10 मिलियन पहले ऐसा था, 5 मिलियन पहले ऐसा था, और आज हम कह सकते हैं कि अर्थ हमको इस तरीके से दिखाई देती है। और ये थ्योरी और यही थ्योरी बताती है हमको इस बारे में कि ये शक्ल है आज के अर्थ की। शानदार। लेकिन 1 लाख साल बाद जरूरी नहीं है कि जो अर्थ हम आज देख रहे हैं वैसी दिखाई दे। ये जो अफ्रीका और ये यूरोप वाला पार्ट देख रहे हैं ना आप, बीच में जो मेडिटेरेनियन सी आपको दिखाई दे रहा है इसमें, ठीक है ना, जो मेडिटेरेनियन सी दिखाई दे रहा था आपको, वो हो सकता है गायब हो जाए और उसके बीच में एक नया माउंटेन चेन बन जाए, जैसे कि हिमालयस बने थे। कुछ इस तरीके से चीज़ों को समझा जा सकता है कि अर्थ जो अभी ऐसी दिखाई पड़ रही है, ये हो सकता है आने वाले समय में, आने वाले समय में क्या हो, यहाँ पर जो आपको दिखाई दे रहा है ना, ये मेडिटेरेनियन सी गायब हो जाए और ये दोनों चिपक जाए और क्या बन जाए, माउंटेन चेन बन जाए। ऐसी तो माउंटेन बने हैं, तो यहाँ पर मौजूद है क्या, जियो सिंकलाइन, और वहाँ पर एक माउंटेन खड़े हो सकते हैं। तो बात तो इन्होंने बिल्कुल सही बताई कि अर्थ जैसी आज दिख रही है हमेशा जैसी नहीं दिखी होगी और आगे आने वाले समय भी अर्थ ऐसी नहीं रही होगी, लेकिन कुछ चीजें बता पाने में ये थ्योरी नाकाम रही। इन्होंने सियाल का, सियाल की जो डेंसिटी है ये सीमा से ज्यादा मानी, जबकि बाद में ये प्रूव हो गया कि सियाल वाला जो पोर्शन है वो सबसे ऊपर है, यानी कि क्रस्ट वाला पार्ट है। और भी कई सारी चीजें ये थ्योरी बता पाने में नाकाम रही। वो कौन से फोर्स रहे होंगे जो इसको खींच रहे थे एक दूसरे की तरफ, ठीक है। तो 1970s में एक मॉडर्न थ्योरी डेवलप हुई जिसको हम क्या कहते हैं, plate tectonic theory. Plate tectonic theory का सार ये है कि जो earth crust है हमारी वो homogeneous नहीं है, वो कई सारी प्लेट से मिलके बनी है, ठीक है। कुछ इस तरीके से अगर मैं छोटा सा समझाऊं आपको कि अगर ये अर्थ का सबसे ऊपर वाला पार्ट है और एक क्रस्ट की हम एक, एक प्लेट बना लेते हैं, ये दीजिए प्लेट है और एक प्लेट मैंने ये बनाई और ये एक ओशियनिक प्लेट है, कुछ इस तरीके से, इसका नाम हमने ओशियनिक प्लेट रखा है। यहाँ मैं पानी भर देता हूँ, इस पानी का नाम है पैसिफिक ओशियन और इसका नाम है नॉर्थ अमेरिकन प्लेट। दोनों आपस में टकराई होंगी और ये क्योंकि हैवियर प्लेट है नीचे की तरफ धंसी भी होगी, प्लस घर्षण के कारण और इम्पैक्ट के कारण यहाँ पर क्या बन गए होंगे, रॉकी माउंटेन्स। तो एक कॉन्टिनेंटल प्लेट जब दूसरी ओशनिक प्लेट से टकराई होगी तो ये चीजें बनी। और ये प्लेट किसके ऊपर अवस्थित है, it lies over what, in which part. जाहिर सी बात है कि जिसकी डेंसिटी इससे ज्यादा होगी उसी के ऊपर ये फ्लोट कर रहा होगा, फ्लोट करता है, और उसका नाम है क्या, asthenosphere नाम है। क्या नाम है उस चीज का, asthenosphere. और इसको हम हिंदी में कहते हैं दुर्बलता मंडल, ठीक, दुर्बलता मंडल। तो ऐसी छोटी बड़ी कई सारी प्लेट्स हैं, सौ से भी ज्यादा, जो किस पर टिकी हुई है, किस पर टिकी हुई है, asthenosphere में। प्लेट मूव करती है, टकराती है, एक दूसरे से दूर जाती है, रगड़ खाती है और किसी न किसी लैंडफॉर्म का निर्माण कर रही होती है। तो अगर यहाँ पर माउंटेन बने हैं, that is an example of a landform due to the collision of two plates. और अगर एक प्लेट एक दूसरे से दूर खिसके, जैसे कि अफ्रीकन प्लेट जब साउथ अमेरिकन प्लेट से दूर जाएगी तो मैग्मा बाहर आ सकता है, आता ही होगा समुद्र के नीचे, तो क्या है, पानी के नीचे जम जाएगा वो, और किसकी शक्ल ले लेगा, रिज की शक्ल ले लेगा। किसकी शक्ल ले लेगा, रिज की। जब आप मैप देखें अपने वर्ल्ड मैप को देखेंगे, समुद्र का मैप देखेंगे, तो समुद्र चारों तरफ से आपको नीले रंग में दिखाया गया होगा, लेकिन कहीं कहीं पर वो पोर्शन लाइट रंग का भी होता है, लाइट ब्लू। तो लाइट ब्लू जहां पे दिखाई दे रहा है, जैसे अगर मान लो कि ये हमने क्या बनाया, एक मैंने बना दिया ये इस तरीके से एस बना दिया है, इसका नाम लिख लेता हूं मैं अफ्रीकन प्लेट, इसका नाम मैं लिख लेता हूं साउथ अमेरिकन प्लेट। और ये जो चीज बनाई है ये दिखने में एस जैसी है, लेकिन ये दरअसल एक रिज है, रिज है, इसको हिंदी में कहते हैं कटक। तो ये नॉर्थ अटलांटिक रिज है और ये साउथ अटलांटिक रिज है। रिज का मतलब है कि प्लेट एक दूसरे से दूर गई होंगी और मैग्मा आया होगा बाहर। और आप देख सकते हैं मैप को देखकर अंदाजा आ जाएगा आपको कि वहां पर गहराई कम होगी और इस तरीके से रिज बन जाती है। ठीक है, तो PLATE TECTONIC THEORY को तो हम डिटेल में देखेंगे। इस तरीके से मतलब, अ, इतने सस्ते में PLATE TECTONIC THEORY को कंक्लूड नहीं किया जा सकता, उसके लिए स्पेशल PLATE TECTONIC THEORY का ही क्या बनाया जाएगा, एक, एक वीडियो बनाया जाएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, और हमारी शुरुआत जारी रहेगी, क्लास जारी रहेगी किसकी, PLATE TECTONIC THEORY की। Thank you, take care.